इस साल की 11 फरवरी को विज्या एकादशी है इसे विज्या एकादशी क्यों कहा गया है और इस विज्या एकादशी का क्या इतिहास है आए विस्तार से समझ लेते हैं अपने सद्गुरू संच्री आशाराम जी बापु से नारजी कहते हैं कि ब्रह्मा जी मैं आपके चरणों में आया हूँ मैंने सुनी ये बड़ी भारी मैमा विज्या एकादशी प्रभू विज्या एकादशी का महात्म सुनने वाले को बाजबे यग्य का फल कहा गया है विजया एकदशी व्रत करने वाला विजयी बन जाता है तो ब्रह्मादेव मैं आपके स्री मुख से विजया एकदशी का महात्म सुनना चाहता हूँ ब्रह्माजी ने विजया एकदशी का महात्म बताते बताते कहा त्रेता युग में श्री रामचंदर जी का आउतरन हुआ और रावन सीता ले गया रामजी सीता खोचते खोचते जटायू तक पहुँचे और जटायू को गोद में लेते हुए रामजी ने उसे पूछा तात इतने बड़े भ्यंकर रावन से युद्ध करने में तुमको डर नहीं लगा तुम नी हथे पक्षी और वो हत्यारवन एक बलवान रावन तब भारत का पक्षी गीद जटायू आखों से मोती बरसाता हुआ कहता कि प्रभू मैं क्यों डरूं डरता तो तब कि सन्सकृती पर प्रहार करने वाला विजय होकर चला जाये और मैं चुप रहूं तो मेरा आत्मा मुझे डराता, मेरी शक्ति के अनुसार में भीड़ता रहा तो डरूं कि उम्या अपना करतेगा करता रहा पल सवरूप आपकी गोद में आया हूँ मैं क्यों डरूं अपना कर वो भयंकर रावन के साथ लेकर भीड़ता है और राम की गोद तक पहुंच जाता है तो आप भी अशुद्ध के आगे जराक गर्जना से जियो ताकि अंतर्यामी राम के अनुभवों में मन्बुध्धी लग जाए भाईया नारद फिर क्या हुआ जटायू ने आखे मूंदी और स्री राम चंद्र जी ने अंतिम यात्रा अपने हाथों से जटायू की कर दी राम चंद्र जी सीता को खोचते खोचते जब पता चला हनुमान जी के द्वारा स्वयम प्रभा ने योगबल से देखकर बताया तो अब दर दर्या की नारे आये मगरमच और घड़्याल और दूसरे भयंकर प्राणी अटखेलिया ले रहे हैं इस दर्या को लांगना कैसे स्री राम चंद्र जी सुबे का ध्यान मन बुद्धिय अपने राम तत्तों में लगा कर जब सोच विचार कर रहे हैं लखन बहिया कुछ सूचता है तो लखन ने कहा कि प्रभू यहां से थोड़ा दूरी पर बकदाल अव्यमुनी का आश्रम है वे मुनी आत्मरामी है और तप व्रत्त तिर्थ से क्या फाइदा होता है वे बड़ा रह से जानते अपन उनके पास चाहें स्रीराम और लखन भहिया बकदाल अव्यमुनी के आश्रम में आए और स्रीराम चंदर जी ने मुनी का सतकार के और मुनी भी पहचान गए राम जी ने कहा कि हमें समुद्र पार करना के लिए कोई उपाए और हम इस नरा अधम रावन पर विजय हो उसका कोई उपाए आपको सुझे तो बताने की कृपा करें ब्रह्मा जी कहते नारद बगदालव्यमुनी ने श्री राम जी को बताया कि विजया नाम की एकादशी का वरत करने वाला अपने कार्यों में विजय पाता है और इसका मात्मित सुनने वाला भी बाजबी यग्गी के फल को पाता है दस्सम को एक टाइम भोजन करें एकादशी के सुभा को संकल्प करे के आज एकादशी का वरत है मैं अपने वरत में द्रड रहूं और मेरे मन बुद्धी को नाराइन तुम्हारे चर्णों में लगाँ फिर कलश की स्थापना करें पांच फल कलश पर रखे और साथ प्रकार का अन कलश के इर्दगिर्द रखे अर्धूप दीप से उसका पूजन करके जलदेवता का सतकार करें और जलदेव में भी स्वाद तत्व जो आत्मदेव का है उसका पूजन सुमरण करे वो सके तो दिन बर वाँ जप ध्यान और शास्त्रा दिन करें रात्री को भी जाकरन करें और बारस को उपवास खोले वो हर क्षेत्र में विजय होने का फल पाता है पूज बापुजी के जीवन उपदेशो और योग लिलाओं पर आधारित आध्यात्मिक मासिक वीडियो मैगजिन रिशी दर्शन पाएं अपने एंडरोईट फोन पर जिसमें आप पाएंगे पूज बापुजी की ज्यान भक्ती योग से संपन्न अमरित्वाणी शास्त्रों का गूड रहस्य व्रत त्योहारों का आध्यात्मिक महत्वर बापुजी के कहीं नप्राप्त होने वाले दुलप सत्संग, संकीर्तन और हर रितु में स्वस्त रहने के उपाए पूज बापुजी के मंगल में दर्शन वसंदेश, आश्रम वसमीतियो द्वारा चलाये जा रहे सेवाकारे और कैसे गुरुक्रिपा से पाते है भग्त, सब कुछ Easy Sign Up, मोबाइल पर ही हर महिने रिशी दर्शन को डाउनलोड अत्वा प्ले करें Easy Payment and Easy Membership झाल